मेरा आप सभी छात्रों को सुप्रभात। और मैंने डिसाइड किया है कि मैं डेली सुबह आप तक तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुंचाऊंगा, जिसमें आज की जो तीन इन्फॉर्मेशन है वो रेडी है और आप तक पहुंचाने के लिए मैं भी तैयार हूं। तो चलिए चलते हैं अपने पहले इन्फॉर्मेशन की तरफ। क्या है, जैसा कि आप A K T U dot A C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और सभी छात्रों के मन में रहता है कि अभी तक ऐसे कितने छात्र हैं जो online exam के लिए रजिस्टर्ड कर चुके हैं और साथ ही मॉक टेस्ट दे चुके हैं। साथ ही संख्या भी पता चल जाती है कि ए के टी यू में कितने छात्र अध्ययन कर रहे हैं। तो अभी तक देखिए आज की न्यूज़ है, दो लाख दो हज़ार नौ सौ छप्पन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें से एक लाख अट्ठासी हज़ार चार सौ चौहत्तर स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो रजिस्ट्रेशन भी कर चुके हैं और साथ ही मॉक टेस्ट भी दे चुके हैं। बाकी बचे छात्र भी जल्दी मॉक टेस्ट दे देंगे। अब चलिए चलते हैं दूसरे न्यूज़ की तरफ। दूसरे इन्फॉर्मेशन में मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत से छात्र सैंड फाउंड्री पे विजिट कर रहे हैं। इसके बाद एक और वेबसाइट सामने निकल कर आई है जिससे बहुत ज़्यादा question MCQ question online exam में आपके मिल रहे हैं और इस वेबसाइट से काफ़ी क्वेश्चन उठाए गए हैं। तो ये वेबसाइट है A K T U T O R, जैसे कि आप मेरे गूगल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं A K T U T O R इस वेबसाइट का नाम है। पहले लिंक पर क्लिक करना है। इस वेबसाइट पे विजिट करने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं। आप किसी भी कोर्स से हो, किसी भी ब्रांच से हो, किसी भी ईयर से हो, इसमें कोर्स वाइज, ब्रांच वाइज और ईयर वाइज सारे एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे आपको, पीडीएफ मिल जाएगी। सेकेंड थिंग, आपको इसका सिलेबस भी मिल जाएगा बीटेक का। थर्ड थिंग, इस आपको इस पर क्वांटम भी मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बीटेक सिलेबस है, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और ये ब्रांच दी गई हैं सभी की, और यहाँ पर बीटेक के नोट्स भी दिए गए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर नोट्स भी दिए गए हैं और यहाँ पर क्वांटम नोट्स भी दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर सारे कोर्स के एमसीक्यू भी देखिए दिए, दिए गए हैं। तो ये वेबसाइट काफ़ी हेल्पफुल है और करंट अफेयर्स भी है, गवर्नमेंट जॉब भी है। तो ये वेबसाइट आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो विजिट ज़रूर करें। और आपको अगर क्वांटम चाहिए, एमसीक्यू चाहिए, सिलेबस चाहिए तो आप इस वेबसाइट से ले सकते हैं। तो ये रही दूसरी इन्फॉर्मेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। तीसरी इन्फॉर्मेशन आपके ऑनलाइन चैलेंज इवोल्यूशन फॉर्म से लेकर है। देखिए यहाँ पर जब भी आप चैलेंज स्क्रूटनी फॉर्म के लिए जाते हैं, अपने डैशबोर्ड में जाते हैं, आपको A K T U E R P पे लॉगिन करना है। इसके बाद चैलेंज इवोल्यूशन के डैशबोर्ड पर जाना, जैसे आ जाएंगे आप यहाँ पे तो आपको कुछ ऐसे दिखाई देगा, कैरी और यहाँ पर अपने सब्जेक्ट सर्च करने हैं। देखिए जैसे सब्जेक्ट सर्च हो जा रहे हैं तो आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिया होगा, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक मैसेज शो होगा, fill your account details first visit account tab on your dashboard. तो चलिए इसको हम क्लोज कर दे रहे हैं, हम डायरेक्ट डैशबोर्ड पे जाते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा है अकाउंट डिटेल्स, click here to update your account details. तो अब इसमें किसकी अकाउंट डेट फिल करनी है, आखिर ये मैसेज पॉपअप मैसेज क्यों आ रहा है, तो इसकी मैं क्लियर जानकारी दे देता हूँ। देखिए, पहले होता क्या था कि जब भी आपको चैलेंज इवोल्यूशन की फीस डेबिट करानी होती थी तो जिस अकाउंट से आप डेबिट करते थे उसी अकाउंट में आपके क्रेडिट होते थे। जब भी आपके मार्क्स बीस परसेंट से ऊपर होते थे, जो रुपए हैं वो आपके उसी अकाउंट में क्रेडिट होते थे जिससे आपने डेबिट किए हैं। तो मैक्सिमम स्टूडेंट करते क्या थे, कैफ़े जाकर कैफ़े वाले से ही अपनी जो फीस है वो डेबिट कराया करते थे और जब रुपए आते थे उसी कैफ़े वाले पर्सन के पास ही आते थे, तो वो आपको नहीं मिल पाते थे, क्योंकि कैफ़े वाले साफ साफ कई केस में मैंने सुना है कि कैफ़े वाले डायरेक्ट मना कर देते हैं कि हमारे पास कोई भी रुपए क्रेडिट नहीं हुए हैं। तो इस वजह से ए के टी ने बहुत ही अच्छा ऑप्शन निकाला है कि आप किसी भी अकाउंट से कहीं से भी जाकर डेबिट करा सकते हैं, लेकिन जब क्रेडिट कराने की बात आएगी तो जो आपकी ये अकाउंट फिल होगी, जो मांग रहा है अभी, तो आपको इस पर वही अकाउंट फिल करना है जिसमें आप चाहते हैं कि हमारे रुपए आगे चल के क्रेडिट हों, जो आपका एक्टिव हो। तो यहाँ पर आपको अपनी डिटेल ज़रूर फिल करनी है, देन आपको अपनी फीस डेबिट करनी है। तो ये रही तीनों इन्फॉर्मेशन। आई होप कि तीनों इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रही होंगी और आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे जैसे एग्ज़ाम हो रहे हैं तो वैसे वैसे छात्रों के मन से डर भी खत्म हो रहा है, क्योंकि बहुत ही नॉर्मल तरीके से हर चीज़ें हो रही हैं। जितना डराया जा रहा है तो आप लोग को डरने का कोई काम नहीं है, किसी का यूएफएम नहीं लगेगा। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, केवल प्रॉब्लम वही होगी जहाँ आपकी कॉपी क्रॉस चेकिंग के लिए जाएगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Wish you all the best, keep watching and subscribe the channel for more videos. Thank you.